Hello everyone, welcome to Saroj Mishra YouTube channel. मेरे यूट्यूब चैनल पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। केंद्रीय विद्यालय शिक्षक भर्ती नई वैकेंसी नोटिस रिलीज हुई है। अलग अलग जगह से वैकेंसीज केंद्रीय विद्यालय से आ रही हैं teachers recruitment के लिए। जो भी कैंडिडेट अपडेटेड रहना चाहते हैं केंद्रीय विद्यालय से आने वाली वैकेंसीज की अपडेट लेना चाहते हैं रेगुलर, वो सबसे पहले तो मेरे यूट्यूब चैनल के वीडियोस, लेटेस्ट वीडियोस देख लिया करें और साथ ही साथ लोकल न्यूज़पेपर पर भी ध्यान रखा करें। लोकल न्यूज़पेपर जो होता है आसपास के आपके स्कूल की वैकेंसीज कवर करती रहती है बीच बीच में। तो क्योंकि हर जगह से वैकेंसीज आने लग गई हैं तो एक साथ काफ़ी वैकेंसीज आएंगी और फिर वो ओवर हो जाएगा पीरियड जब recruitment होनी है। तो चलिए इस वीडियो में कवर करेंगे कहाँ से आई हुई है वैकेंसीज, कैसे एप्लीकेशन करनी है, लास्ट डेट कैसे रहेगी और recruitment का प्रोसेस क्या रहेगा। बाकी सभी डिटेल इसी वीडियो में आगे चेक करते हैं। एडवर्टीजमेंट के साथ में ये एप्लीकेशन फॉर्म दिया हुआ है तो ये इसको देखना है। अब जो वैकेंसीज हैं उनमें सबसे पहले क्या है, बाल वाटिका टीचर की वैकेंसी है। बाल वाटिका टीचर जो है ना नया इंट्रोड्यूस हुआ है केंद्रीय विद्यालय में दो साल से। सबसे पहले 50 केंद्रीय विद्यालय, 50 केंद्रीय विद्यालय में बाल वाटिका teachers मतलब प्री प्राइमरी सेक्शन के teachers रिक्रूट किए गए और बाद में 450 और स्कूल्स हैं केंद्रीय विद्यालय जिनमें बाल वाटिका teachers. तो ये एक जो है ना अच्छी ओपनिंग फर्दर फ्यूचर में दिखने वाला है कि इसमें परमानेंट वैकेंसीज आने वाली हैं। तो फिलहाल इस वैकेंसी में बाल वाटिका teachers, प्री प्राइमरी सेक्शन के टीचर की वैकेंसी है। Special educator, music coach, nurse, counsellor, games coach, yoga instructor, computer instructor and trained graduate teacher में हिंदी, इंग्लिश एंड संस्कृत की वैकेंसी है। मतलब सोशल साइंस साइंस नहीं है TGT में। पोस्ट ग्रेजुएट टीचर में Hindi, English and political science की वैकेंसीज हैं। ये विज्ञापन जारी कहाँ से हुआ पहले वो देखेंगे। केंद्रीय विद्यालय OLF Raipur Dehradun से। तो ये वैकेंसी जो है जारी हुई है केंद्रीय विद्यालय OLF Dehradun जो कि उत्तराखंड में है। तो उत्तराखंड से वैकेंसीज आई हुई हैं। अब सबसे पहले समझेंगे कि क्या ये परमानेंट है। परमानेंट वैकेंसीज नहीं है, कॉन्ट्रैक्ट की वैकेंसीज हैं। कॉन्ट्रैक्चुअल है संविदा के आधार पर, मतलब वन एकेडमिक ईयर 11 मंथ्स के लिए रहता है। कई बार आगे भी बढ़ाते हैं और कई बार जो है ना पूरे 11 महीना नहीं भी कंप्लीट होता है और बीच में टर्मिनेट हो जाते हैं। तो कुछ कैंडिडेट ऐसे अनलकी हो जाते हैं कि सिलेक्शन के बाद ज्वाइनिंग नहीं मिलती या सिलेक्शन के बाद कुछ वक्त के बाद कॉन्ट्रैक्ट टर्मिनेट कर देते हैं। लेकिन एक चीज़ जो आपको मिलता है वो है इंटरव्यू फेस करने का एक्सपीरियंस, क्योंकि यहाँ पर काफ़ी जो है एक्सपीरियंस टीचर आपकी इंटरव्यू कंडक्ट कराते हैं। तो ये इंटरव्यू जब आप फेस कर लेते हैं तो बाकी कई जगह के लिए आपको कॉन्फिडेंस बढ़ता है, तो कुछ ना कुछ तो ज़रूर मिलता है। तो आसपास है तो ज़रूर जाएं, देहरादून में है, ये वेबसाइट की लिंक है।
एप्लीकेशन पहले करनी है, इसमें डायरेक्ट वॉक इन के लिए नहीं जाना है। एक फरवरी 2024, फर्स्ट फरवरी 2024 तक ये ईमेल आईडी है, इस पर एप्लीकेशन भेजनी है। एप्लीकेशन कहाँ मिलेगा? Application form can be downloaded from the Vidyalaya website. अभी मैंने आपको दिखाया कि आठ पेजेस का ये एडवर्टीजमेंट प्लस एप्लीकेशन फॉर्मेट, नीचे जो है ना इसी, अ, पीडीएफ में नीचे एप्लीकेशन फॉर्म दिया हुआ है, वो आपको डाउनलोड कर लेना है। सबसे पहले डाउनलोड करेंगे, उसकी प्रिंट आउट लेंगे, मतलब प्रिंट आउट ए फोर साइज पे जो प्रिंटर वाली पेपर होती है उस पे लेंगे और उसको फिल कर दीजिए ब्लू पेन से, स्कैन कर लीजिए। अगर फोटोग्राफ के लिए जगह है तो, अ, फोटोग्राफ पेस्ट करके सब, अ, लिख के वगैरह सभी सेक्शन भर के पेन से सिग्नेचर वगैरह करके उसको स्कैन कीजिए। स्कैन करके सिंगल पीडीएफ में फिर चेंज कर लीजिए और इस ईमेल आईडी पर भेज दीजिए। एक फरवरी 2024 तक लेटेस्ट भेज देना है। देखिए यहाँ पे क्या लिखा है, should scan the completely filled application form and send it to this email ID. जब आप ईमेल आईडी से अप्लाई करेंगे तो आपको लिखना है application for the post of suppose counsellor, application for the post of counsellor at केंद्र K V O L F Raipur Dehradun. जो भी कैंडिडेट, सभी कैंडिडेट एप्लीकेशन करेंगे, जो भी कैंडिडेट शॉर्टलिस्ट होंगे कि इनको इंटरव्यू के लिए बुलाना है फाइनली, तो इंटरव्यू के लिए जो कैंडिडेट शॉर्टलिस्ट होंगे उनका नाम, कब इंटरव्यू होगी, कौन सी डेट पे और कौन से टाइम पे इंटरव्यू होगी, ये सारी चीज़ जो है ना डिस्प्ले होगी ऑफिशियल वेबसाइट पर सेवन फरवरी 2024 को। सात फरवरी 2024 को वेबसाइट जाके दिन भर चेक करते रहना। अगर आपका नाम डिस्प्ले हुआ है मतलब आपको इंटरव्यू के लिए जाना है। इंटरव्यू के लिए जब आप जाएँगे तो उसी में लिखा रहेगा क्या क्या आपको लेके जाना है। नॉर्मली फोटोकॉपीज लेके जानी होती है टेंथ ऑनवर्ड जितने भी पासिंग सर्टिफिकेट है, मार्कशीट है, semester wise, year wise, photograph latest carry करना होता है, आपका आधार कार्ड वगैरह है तो वो कैरी करना होता है। और, अ, एप्लीकेशन फॉर्म जो आपने भरा है, भेजा है, उसकी प्रिंट आउट लेंगे और ईमेल की भी प्रिंट आउट लेंगे जो आपने भेजा है। फोटोकॉपीज के साथ में ओरिजिनल कैरी करने बोलते हैं, बट ओरिजिनल की जगह कलर प्रिंट आउट कैरी किया करें अगर संविदा की भर्ती है तो। गवर्नमेंट की परमानेंट भर्ती के लिए ही ओरिजिनल लेके जाना चाहिए मेरे हिसाब से। ये हो गया। डिटेल देखेंगे पोस्ट ग्रेजुएट टीचर के लिए पोस्ट ग्रेजुएशन या मास्टर डिग्री 50% या अबव मार्क्स के साथ होना चाहिए और बीएड होना चाहिए। संविदा शिक्षक के लिए सत्ताईस हज़ार पाँच सौ रुपये पर मंथ दिए जाएँगे। Train graduate teacher Hindi, English, Sanskrit के लिए रिलेटेड सब्जेक्ट में 50% या अधिक अंकों के साथ में ग्रेजुएशन और बीएड और सीटेट या फिर टेट होना चाहिए। जैसे देहरादून उत्तराखंड से तो उत्तराखंड टेट या फिर सीटेट पेपर टू होना चाहिए। कंप्यूटर, इसमें PRT के लिए वैकेंसीज नहीं है। कंप्यूटर इंस्ट्रक्टर के लिए BE, BSc, BTech computer science, MTech computer science, यानी मतलब जो भी है कंप्यूटर से रिलेटेड। तो twenty six thousand two fifty secondary class के लिए, twenty one thousand two fifty rupees salary per month primary section के लिए। योगा इंस्ट्रक्टर के लिए ग्रेजुएशन होना चाहिए एनी सब्जेक्ट, डिग्री या डिप्लोमा इन योगा वाले कर सकते हैं अप्लाई।
गेम्स कोच के लिए bachelor degree in physical education B Ped वाले अप्लाई कर सकते हैं and diploma from a recognise institution. Counsellor में B A B S C psychology and certificate या डिप्लोमा होनी चाहिए काउंसलिंग में। अगर एक्सपीरियंस नहीं है तब भी अप्लाई कर सकते हैं, जिनको एक्सपीरियंस रहेगा उनको प्रेफरेंस देंगे। Twenty six thousand two fifty rupees per month. Nurse के लिए पर डे के हिसाब से पेमेंट होगी, डिप्लोमा इन नर्सिंग वाले कर सकते हैं अप्लाई, सात सौ पचास रुपये पर डे पेमेंट होगी। म्यूजिक कोच के लिए मिनिमम जो है ना ट्वेल्थ पास होना है फिफ्टी परसेंट या अबव मार्क्स के साथ, और इसके बाद म्यूजिक में डिग्री होना चाहिए। Twenty one thousand two fifty per month salary दी जाएगी। स्पेशल एजुकेटर के लिए graduate in any discipline, diploma या सर्टिफिकेट या D Ed course in special education, twenty six thousand two fifty per month. Bal Vatika teacher के लिए ट्वेल्थ पास होना चाहिए फिफ्टी परसेंट या अबव मार्क्स के साथ, किसी भी स्ट्रीम से, आर्ट्स साइंस कॉमर्स इंटर किसी से भी होना चाहिए, आर्ट्स साइंस कॉमर्स पचास प्रतिशत या अधिक अंकों के साथ। इसके बाद आपके पास अगर एन टी टी है, nursery train teacher, Montessori train teacher या डी ई सी ई डी है या फिर बी एड नर्सरी है। एज की बात करें तो संविदा शिक्षक के लिए पैंसठ साल तक के, सिक्सटी फाइव ईयर्स तक के कैंडिडेट जो है ना एलिजिबल होते हैं। एप्लीकेशन फॉर्म पेज नंबर फोर से शुरू होकर पेज नंबर एट तक एप्लीकेशन फॉर्म दी हुई है। वेबसाइट पे जाना है सबसे पहले, वेबसाइट पे जाके आपको नीचे स्क्रॉल करना है, अनाउंसमेंट सेक्शन आएगा, यहाँ पर व्यू ऑल पे एक बार क्लिक कर लेना है। व्यू ऑल पे आप क्लिक करते हैं तो एक पेज ओपन हो जाएगी और अनाउंसमेंट की पेज ओपन हो, हो जाएगी। केंद्रीय विद्यालय O L F Dehradun announcement, interview against contractual post 2024-25, download 20 जनवरी 2024 की डेट से अपडेट आई हुई है। तो सारी डिटेल्स मैंने वीडियो में कवर कर दिया, आप देख लें। ये एप्लीकेशन फॉर्मेट के साथ में विज्ञापन है, इसमें क्वालिफिकेशन, सैलरी और एडवर्टीजमेंट के साथ एप्लीकेशन फॉर्मेट सभी चीज़ें दी हुई हैं। वेबसाइट की लिंक वीडियो के इसी यूट्यूब वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स को नीचे तक स्क्रॉल डाउन करके चेक करेंगे तो लिंक आपको मिल जाएगी।